Namaskar Doston, Nitya sadhana में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे अक्षय तृतीया महापर्व के विषय में। दोस्तों, अक्षय तृतीया महापर्व आपको और आपके परिवार को हार्दिक बधाइयाँ। दोस्तों, धार्मिक शास्त्रों के अनुसार ऐसा माना जाता है कि अक्षय तृतीया के दिन सोना खरीदना भविष्य में सुख, समृद्धि और अधिक धन की प्राप्ति होती है, इसलिए इस दिन सोना खरीदने का विशेष महत्व है। दोस्तों, अक्षय तृतीया दीपावली की तरह, धनतेरस की तरह, विजयदशमी की तरह मनाई जाती है। दोस्तों, हिंदू धर्म का ये एक महापर्व है। दोस्तों, इस दिन कोई भी शुभ काम बिना पंचांग देखे आप कर सकते हैं। मुंडन हो, गृह प्रवेश हो, भूमि पूजन हो या किसी प्रकार का पूजा पाठ आप इस दिन कर सकते हैं। दोस्तों, इस साल अक्षय तृतीया 14 मई 2021 दिन शुक्रवार को मनाई जाएगी। अक्षय तृतीया के पूजा करने का मुहूर्त सुबह पाँच बज के अड़तीस मिनट से दोपहर बारह बज के अट्ठारह मिनट तक है। कुल अवधि छः घंटे चालीस मिनट है। अक्षय तृतीया तिथि आरंभ हो रही है 14 मई 2021 सुबह पाँच बज के अड़तीस मिनट से और तृतीया तिथि समाप्त हो रही है 15 मई 2021 सुबह सात बज के उनसठ मिनट तक। इस समय में आप कभी भी सोना खरीद सकते हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार अक्षय तृतीया के दिन त्रेता युग का आरंभ हुआ था। दोस्तों, इस दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा की जाती है। इस दिन दान करने का विशेष महत्व है। इस दिन दान करने से पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है, घर से संकट दूर होते हैं और किसी भी प्रकार की आपकी मनोकामना हो तो ये माता लक्ष्मी की पूजा पाठ करें और उनसे आग्रह करें और आपकी हर प्रकार की मनोकामना पूर्ण होगी। 14 मई 2021 शुक्रवार के दिन भगवान परशुराम का जन्म उत्सव मनाया जाता है। परशुराम जयंती के रूप में मनाया जाता है। भगवान विष्णु के छठे अवतार भगवान परशुराम जी थे। लक्ष्मी जी की पूजा करें। शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी का दिन भी माना जाता है। जो भक्त पूजा करते हैं, आराधना करते हैं, उनको माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों, इस दिन सोना खरीदना शुभ माना जाता है। अगर आप किसी कारण से सोना नहीं खरीद सकते तो अपने घर का जो भी आवश्यकता अनुसार बर्तन हो, एक ही बर्तन, लेकिन आप बर्तन भी खरीद सकते हैं। दोस्तों, इस दिन दान का विशेष महत्व है। इस दिन आप फल दान कर सकते हैं, अनाज दान कर सकते हैं, आप जल का प्याऊ लगवा सकते हैं या किसी को पानी पिला सकते हैं। ये सब काम आपको करना चाहिए। यह एक ऐसी तिथि है दोस्तों, अक्षय तृतीया के दिन से ही तीनों युगों की गणना की जाती है। दोस्तों, यह एक ऐसी तिथि है, इस दिन आपके घर में, आप अपने घर में जल में हल्दी डाल करके दुर्वा या याम के पत्ते से आपको पूरे घर में छिड़कना चाहिए। आपका जो पूजा स्थान है वहाँ छिड़कना चाहिए, जहाँ भी आप तिजोरी बनाए हैं वहाँ छिड़कना चाहिए। इससे माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। अपने तिजोरी में जरूर छिड़कें इस दिन। दोस्तों, इस दिन सुबह में पूजा स्नान करने के बाद लाल पुष्प डाल करके सूर्य भगवान को जरूर अर्पित करें और घर में साफ सफाई करने के बाद गंगा जल भी आप चाहें तो पूरे घर में छिड़क सकते हैं। दोस्तों, इस दिन तुलसी माँ को जल जरूर चढ़ाना चाहिए, दीपक जलाना चाहिए। और दोस्तों, गाय को रोटी गुड़ के साथ अक्षय तृतीया के दिन जरूर खिलाएं, इससे अनंत फल की प्राप्ति होती है। तो ये थी कुछ अक्षय तृतीया के विषय में विशेष जानकारी। तो मिलते हैं कुछ ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। धन्यवाद।